हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का वेलकम है। दोस्तों, कोविड 19 की वजह से अभी भी कुछ देश फ्लाइटों पर पाबंदी लगाए हुए हैं, बॉर्डर को क्लोज किए हुए हैं। इसके अलावा जो लोग वैक्सीन लगवा चुके हैं उनको भी कुछ देशों में क्वारंटीन किया जा रहा है। पीसीआर टेस्ट को लेकर इन सब तमाम मुद्दों पर IATA की मीटिंग हुई थी, तीन दिवसीय मीटिंग हुई थी। बोस्टन अमेरिका में ये मीटिंग हुई थी तीन अक्टूबर से पांच अक्टूबर के दरमियान, जिसमें IATA ने अपील की थी कि जो लोग वैक्सीनेटेड हैं उन्हें यात्रा करने दी जाए, उनके ऊपर से प्रतिबंध समाप्त किया जाए, उन्हें क्वारंटीन या इसके अलावा जो पीसीआर टेस्ट को लेकर कुछ मसले हैं, साथ में ही जो कुछ देशों ने बॉर्डर को अभी तक क्लोज किया हुआ है, इन सब मुद्दों पर विस्तृत चर्चा हुई थी IATA की मीटिंग में। और IATA ने अपील की थी कि अब बॉर्डर को ओपन किया जाए और फ्लाइटों को शुरू किया जाए, जिसका असर अब दिखना शुरू हो चुका है। अच्छी खबरें आनी शुरू हो चुकी हैं सिंगापुर से, इसके अलावा बहरीन से, इसके अलावा सऊदी को लेकर अभी क्या कुछ ताजा हालात हैं उस पर भी मैं बात करूंगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल्स की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं सिंगापुर को लेकर। तो सिंगापुर ने भी काफी लंबे समय तक अपने बॉर्डर को क्लोज किया हुआ था, फ्लाइटें बंद की हुई थी, लेकिन अब सिंगापुर ने क्वारंटीन फ्री ट्रेवल करने के लिए परमिशन दी है। आठ देशों से पाबंदी समाप्त करने जा रहा है सिंगापुर उन्नीस अक्टूबर से। ये आठ देश हैं Canada, Denmark, France, Italy, Netherland, Spain, UK, US, यानी आठ देशों से 19 अक्टूबर से पाबंदी समाप्त हो जाएगी और यहाँ के लोग सिंगापुर के लिए ट्रेवल कर सकेंगे, वो भी क्वारंटीन फ्री। अगर वो लोग वैक्सीनेटेड हैं तो उन्हें ट्रेवल करने के लिए परमिशन दी जाएगी। साथ में किसी भी तरह का क्वारंटीन रूल्स लागू नहीं होगा वैक्सीनेटेड लोगों के ऊपर। तो ये जो मुद्दा बनाया था IATA ने कि जो भी लोग वैक्सीनेटेड हैं उन्हें क्वारंटीन फ्री होकर ट्रेवल करने की परमिशन दी जाए, तो सिंगापुर ने 19 अक्टूबर से आठ देशों के लोगों को क्वारंटीन फ्री ट्रेवल करने के लिए परमिशन दे दी है कि आइए आपका वेलकम है अगर आपने वैक्सीन लगवाई हुई है तो। अगली अपडेट दोस्तों बहरीन को लेकर है। तो बहरीन ने भी ग्यारह और देशों को रेड लिस्ट से बाहर कर दिया है, यानी जो रेड लिस्ट वाले कुछ कंट्री थे जिसमें ग्यारह देशों को अब बहरीन की तरफ से बाहर किया गया है, उनको अब ग्रीन लिस्ट में शामिल किया गया है। ये जो ग्यारह देश हैं जिनको रेड लिस्ट से बाहर किया गया है उसमें साउथ अफ्रीका, इसके अलावा Namibia, Uganda, Mozambique, Zimbabwe, Malawi, Bangladesh, Indonesia, Myanmar, Georgia and Ecuador. तो ये जो ग्यारह देश हैं इनको आज यानी 10 अक्टूबर से रेड लिस्ट से बाहर करके ग्रीन लिस्ट में शामिल कर लिया गया है। तो लगातार दोस्तों अच्छी खबरें आ रही हैं, कई सारे देश रेड लिस्ट से बाहर हो रहे हैं, कई सारे देश ट्रेवल करने के लिए अब परमिशन देना शुरू कर चुके हैं। तो इसी सिलसिले में बहरीन ने ग्यारह और देशों को रेड लिस्ट से बाहर करके ग्रीन लिस्ट में शामिल कर लिया, यानी अब यहाँ के लोग एंट्री कर सकेंगे, ट्रेवल कर सकेंगे, किसी तरीके की कोई बंदिशें नहीं रहेंगी। अगली अपडेट दोस्तों इंडिया की इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली को लेकर है। तो दिल्ली का जो एयरपोर्ट है उसका टर्मिनल वन जो है वो एक नवंबर से ओपन हो जाएगा, शुरू हो जाएगा। 25 मार्च 2020 जब लॉकडाउन लगा था उसके बाद से ही टर्मिनल वन से फ्लाइटें सस्पेंड थी, वहां से फ्लाइटों का आवागमन नहीं हो रहा था, लेकिन एक नवंबर से अब ओपन हो जाएगा इंदिरा गांधी का टर्मिनल वन। तो ये एक अच्छी खबर है क्योंकि अभी तक जो फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं वो टर्मिनल टू, टर्मिनल थ्री से ऑपरेट हो रही हैं, तो एक नवंबर से टर्मिनल वन से भी फ्लाइटें ऑपरेट होना शुरू हो जाएंगी। दिल्ली एयरपोर्ट से एक दिन में लगभग एक लाख पच्चीस हजार पैसेंजर का आवागमन होता है। इसके अलावा 850 फ्लाइटें ऑपरेट होती हैं, जिसमें टर्मिनल वन से 150 से 200 फ्लाइटें ऑपरेट होती हैं। तो ये एक अच्छी बात है कि टर्मिनल वन भी ओपन हो जाएगा एक नवंबर से। टर्मिनल वन से अधिकतर जो फ्लाइटें ऑपरेट होती हैं वो इंडिगो और स्पाइस जेट की होती हैं। तो एक नवंबर से टर्मिनल वन ओपन हो जाएगा। इसके अलावा पंद्रह अक्टूबर से इंडिया टूरिस्ट वीजा भी अलाउ करने जा रहा है और पंद्रह नवंबर से नॉर्मल फ्लाइटों वालों को भी एंट्री दी जाएगी। तो ये भी एक अच्छी खबर है, लगातार अच्छी खबरें अब आ रही हैं। अगली अपडेट दोस्तों सऊदी अरब को लेकर है। तो सऊदी अरब की जो सबसे पहली अपडेट है वो कोरोना केस को लेकर है। तो पिछले चौबीस घंटे में सऊदी अरब में जो कोरोना के नए केस रिकॉर्ड किए गए हैं वो मात्र पैंतीस हैं, यानी कोरोना का आंकड़ा बहुत ही नीचे आ चुका है, बहुत ही कम हो चुका है। तो पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के नए केस पैंतीस दर्ज किए गए हैं। और दोस्तों आज दस अक्टूबर से सऊदी अरब में कई सारी बंदिशें उन लोगों के लिए शुरू हो रही हैं जो लोग वैक्सीनेटेड नहीं है, जिन्होंने वैक्सीन की डोज कंप्लीट नहीं की हुई है, तो उनका आज से फ्लाइट में बोर्डिंग भी नहीं होगा। इसके अलावा पब्लिक प्लेस पर भी नहीं जा सकते हैं, गवर्नमेंट ऑफिस में विजिट नहीं कर सकते हैं, प्राइवेट ऑफिस में विजिट नहीं कर सकते हैं, शॉपिंग सेंटर पर विजिट नहीं कर सकते, यानी कई सारे जगहों पर उनकी एंट्री पर बैन हो जाएगा आज दस अक्टूबर से, अगर उन्होंने वैक्सीन की डोज कंप्लीट नहीं की हुई है तो। अगर दोस्तों इंडिया से सऊदी अरब फ्लाइट को लेकर बात करें तो अभी भी जो लोग इंडिया में वैक्सीन की डोज कंप्लीट कर चुके हैं उनको डायरेक्ट एंट्री करने के लिए परमिशन नहीं मिली है। हालांकि सऊदी अरब ने पिछले दिनों कुछ लोगों को छूट दी है, जो लोग एजुकेशन सेक्टर वाले हैं, यानी जो लोग शिक्षा क्षेत्र से जुड़े हुए लोग हैं, उनको डायरेक्ट एंट्री करने के लिए परमिशन दे दी है। बाकी लोगों को अभी वेट करना होगा, इंतजार करना होगा सऊदी के फैसले का, क्योंकि ये सब कुछ सऊदी अरब पर ही डिपेंड है। सऊदी अरब अपने हिसाब से ही फैसले लेगा। बहरहाल दोस्तों हम सबको इंतजार है कि सऊदी हुकूमत उन लोगों को डायरेक्ट एंट्री करने के लिए कब परमिशन देती है जो लोग इंडिया में वैक्सीन की दोनों डोज लगवा चुके हैं। आगे दोस्तों कोई अपडेट होगी इस पर तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।